Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज के सेशन में हम लोग inflation को समझेंगे, inflation के इफेक्ट, किस तरीके से inflation economy को इफेक्ट करता है, inflation को कौन इफेक्ट करता है, इन सब चीजों के बारे में हम आज के सेशन में जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले कुछ मेरे बारे में, आप लोग मेरी सारी डिटेल्स यहाँ देख सकते हैं। मेरा नाम पायल गुप्ता है और आप लोगों के जीए के सफर में आपका सफर बहुत आसान करने में आई हूँ। स्पेशली economics और ज्योग्राफी के लिए आप लोगों के साथ मैं मिल रही हूँ। parcham ऐप आप लोगों के लिए एसएससी के कोर्स लेके आया है। आप लोग अगर अपनी जीए की बहुत अच्छे से बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग parcham ऐप पर कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। आप लोगों को एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए कोड यूज करना है पायल फिफ्टीन, कोई स्पेस नहीं है बीच में। अगर आप लोग मुझसे सेपरेट economy का कोर्स लेना चाहते हो, सेपरेट economy पढ़ना चाहते हो, तो economy का कोर्स भी parcham ऐप पे मिल जाएगा, जिसमें मैं बिल्कुल जीरो से लेके बिल्कुल हाई लेवल की economy को कवर करूंगी। नोट्स आप लोगों को मिलेंगे, प्रैक्टिस सेशन मिलेंगे, हर वीडियो के बाद, हर सेशन के बाद, हर टॉपिक के बाद आप लोगों को कुछ एम सी क्यू प्रैक्टिस मिलेगा। दोनों कोर्सेज के ऊपर एक्स्ट्रा फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट के लिए use my code Payal fifteen. तो हम टॉपिक में आगे बढ़ते हैं। हम लोगों को पढ़ना है inflation. अब कैसे क्वेश्चंस आते हैं, हमें वो टॉपिक समझ आया नहीं आया, ये भी चेक करना बहुत जरूरी है। इसके लिए टीयर वन की टेस्ट सीरीज parcham ऐप पर है। आप लोग जल्दी से डाउनलोड कीजिए parcham ऐप और इन टेस्ट सीरीज को लगाइए ताकि ये पता लगे कि आप लोगों को कितना समझ आ रहा है और कितना आप लोग परफॉर्म कर पाएंगे जब आपका फाइनल एग्जामिनेशन होगा। क्या होता है inflation, कैसे होता है inflation, इसको समझते हैं। पहले लेमन टर्म्स में समझेंगे, फिर हम स्लाइड्स पे आएंगे। देखिए क्या होता है inflation, किसको कहते हैं, हिंदी में इसको कहते हैं महंगाई या मुद्रास्फीति। ठीक है, तो inflation का मतलब क्या होता है, अगर किसी चीज के, अगर किसी गुड के या अगर किसी सर्विस के प्राइस पहले टेन रुपीज थे, अब उसके प्राइस बढ़कर हो गए twelve rupees, thirteen rupees, fifteen rupees, eleven rupees, मतलब पहले से ज्यादा बढ़ रहे हैं प्राइस, उसको हम inflation कहते हैं। सीधी सी बात है भाई, पहले दाल चावल आटा चीनी मान लीजिए सौ रुपए में आ जाता था, आज वही दाल चावल आटा चीनी पांच सौ रुपए में आ रहा है, तो आप क्या कहोगे, बड़ी महंगाई हो गई। बस इसी को ही inflation कह रहे हैं। मींस गुड्स की या सर्विसेज की। अब ये गुड्स और सर्विस क्या होता है? Goods anything that you can touch, कोई भी वो चीज जिसको आप टच कर सकते हो वो होता है गुड। आटा, स्कूटर, बाइक, गाड़ी, ये मार्कर, ये माइक, ये सब चीजें गुड्स हैं because हम इनको छू सकते हैं। कोई भी वो चीज जिसको आप टच नहीं कर सकते, जो इनटेंजिबल होती है, उसको हम कहते हैं सर्विसेज। फॉर एग्जाम्पल, डॉक्टर ने अपनी ओ पी डी की फीस पहले सौ रखी थी, अब पाँच सौ कर दी। आप क्या कहोगे, डॉक्टर की सर्विसेज महंगी हो गई।
मैं पहले अपना कोर्स जो है वो हंड्रेड रुपीज में बेच रही थी, अब मैंने वन ट्वेंटी का कर दिया। आप क्या कहोगे, मैम की सर्विसेज महंगी हो गई, क्योंकि जो ज्ञान मैं आपको दे रही हूं आप उस ज्ञान को टच नहीं कर सकते, मतलब वो सर्विस है। डॉक्टर जो अपना ज्ञान यूज करके आपका इलाज कर रहा है वो उसकी एक सर्विस है। लॉयर जो अपने ज्ञान का यूज करके आप लोगों के केसेस को सॉल्व कर रहा है वो लॉयर की सर्विस है। इसी तरीके से सी ए की सर्विस है, डिजाइनर की सर्विस है। वो कोई सामान आपको नहीं देते, डिजाइन तैयार करके दे दिया किसी ने गाड़ी का, उसने सामान नहीं दिया आपको, उसने अपनी बुद्धि, अपनी क्रिएटिविटी दी है आपको, जिसको आप छू नहीं सकते, जिसको आप टच नहीं कर सकते, उसको सर्विस कहते हैं। उस इस पूरे ब्रह्मांड में, इस पूरे यूनिवर्स में या तो कोई चीज गुड होगी या कोई चीज सर्विस होगी। गुड या सर्विस के अलावा तीसरी कोई चीज होती ही नहीं है, ठीक है। और inflation क्या होता है, चाहे किसी गुड के प्राइस में इंक्रीज हो जाए, चाहे किसी सर्विस के प्राइस में इंक्रीज हो जाए, तो गुड्स और सर्विसेज दोनों के ही प्राइसेस में इंक्रीज होना inflation कहलाता है। सी जी एल में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, what is inflation. Question क्या पूछ लिया था, what is inflation. ये लगभग दो हज़ार चौदह पंद्रह की बात है जब ये क्वेश्चन बना था, what is inflation. A option है कि increase in price of goods, increase in price of goods, A option उसने ऐसे दे दिया। बी ऑप्शन क्या कह दिया, increase in price of services. और सी ऑप्शन उसने दे दिया था बोथ ए एंड बी। और डी ऑप्शन दे दिया था कि none of the above means NOTA. तो आपको सीधा सा पता है कि inflation क्या होता है, गुड्स के प्राइस भी इंक्रीज होना और सर्विस के प्राइस भी इंक्रीज होना। Answer will be C, price of goods and services both are rising, उसको हम कहते हैं inflation, उसको हम कहते हैं महंगाई, मुद्रास्फीति, जो भी आप कहना चाहें। General rise in prices of goods and services, goods और सर्विसेज के प्राइसेस में जनरली राइज हो जाना inflation कहलाता है। ये inflation क्यों होता है अब उसको समझो। Inflation क्यों होता है, क्या ऐसी वजह है कि चीजें पहले से महंगी हो रही है? उसकी वजह है डिमांड। पूरी मार्केट डिमांड और सप्लाई के खेल से चल रही है, उसकी वजह है डिमांड। डिमांड कैसे समझो, मेरे पास मान लीजिए फिफ्टी बुक्स हैं, मेरे पास फिफ्टी बुक्स हैं और उन फिफ्टी बुक्स के लिए फाइव थाउजेंड लोग लाइन में खड़े हैं, हमें चाहिए, हमें चाहिए, हमें चाहिए, मुझे भी दे दो, मुझे भी दे दो। मैं ही शॉपकीपर, मैंने देखा कि इतने सारे लोग लाइन लगा के खड़े हैं, अगर मैं इन बुक्स की कीमत को बढ़ा दूंगी, अगर मैं इन बुक्स के प्राइस को बढ़ा दूंगी तो भी कोई लोग तो इसमें से निकल ही जाएंगे पचास, जो बढ़ी हुई कीमतों पे भी इसको ले लेंगे। यानी मैंने देखा क्योंकि इसके ऊपर मारा मारी है, डिमांड बहुत ज्यादा है और मेरे पास सप्लाई उतनी है नहीं, डिमांड बहुत ज्यादा है और मेरे पास उतनी सप्लाई है नहीं, इस वजह से मैं क्या करूंगी, मैं इसके प्राइस को राइज कर दूंगी, मैं इसके प्राइस को इंक्रीज कर दूंगी, प्राइस को राइज कर दूंगी। तो inflation की वजह क्या हो गई, डिमांड का बढ़ना। Inflation की वजह डिमांड का बढ़ना विद लेस सप्लाई, सप्लाई कम है और डिमांड जो है वो राइज होती जा रही है।
ये डिमांड कैसे बढ़ती है, कहां से ये डिमांड करने का जज्बा आता है इंसान में? डिमांड बढ़ेगी पैसे से। जितना ज्यादा मनी लोगों के हाथ में होगा उतनी ज्यादा वो डिमांड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पर्स में दस रुपए हैं, मैं प्लान करूंगी क्या, मैं किसी मूवी की डिमांड करूंगी क्या कि मुझे शाम में थिएटर में एक मूवी बुक करनी है? मैं सोचूंगी क्या मुझे एक गाड़ी बुक करनी है? मैं सोचूंगी क्या मुझे एक फ्लैट बुक करना है? मैं सोचूंगी क्या मुझे कोई ज्वेलरी बुक करनी है? नो, क्योंकि मेरे पास पैसा ही नहीं है। अब क्या हुआ, भगवान की कृपा से मेरे पास बहुत सारा पैसा आ गया, बहुत सारा मनी आ गया, मेरी बहुत बढ़िया जॉब लग गई, बढ़िया मुझे एक करोड़ का पैकेज मिल रहा है ईयरली। अब क्या होगा, मैं भी डिमांड्स को बढ़ा दूंगी क्या मुझे भी एक गाड़ी चाहिए, मुझे भी एक बाइक चाहिए, मुझे भी एक स्कूटी चाहिए, मेरे घर में सेंट्रलाइज्ड ए सी होना चाहिए, मेरा बड़ा सा फ्लैट चाहिए। यानी आपने सीमेंट की डिमांड की, आपने ईंटों की डिमांड की, आपने सरिये की डिमांड की, आपने बहुत सारे मटेरियल्स की डिमांड की। जैसे जैसे इंसान के पास पैसा होता रहता है वो वैसे वैसे डिमांड को बढ़ाता रहता है, और जैसे जैसे डिमांड बढ़ती है वैसे वैसे ये महंगाई जो है वो आसमान छूती रहती है। ये inflation जो है उसकी असली फसाद की जड़ ये डिमांड नहीं है, क्या है? ये पैसा है, क्योंकि पैसे की वजह से डिमांड हो रही है। अब आपको मैंने ना आर बी आई गवर्नर बना देना है, मैंने आपको आर बी आई गवर्नर बना दिया मान लीजिए। अब मैंने कहा कि भैया प्राइस जो है ना बहुत ज्यादा हो रहे हैं चीजों के, तो आप एक काम करो, कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स लो, कुछ ऐसे स्टेप्स लो जिससे ये प्राइस जो है वो कम हो जाए। अब आपने देखा कि मैम ने हमको बताया था कि मनी की वजह से ये महंगाई होती है, क्यों ना हम लोगों का मनी ही कंट्रोल कर लें, क्यों ना हम लोगों की पॉकेट में पैसा ही ना पहुंचने दें। जब उनके पॉकेट में पैसा नहीं पहुंचेगा तो ऑब्वियस सी बात है वो डिमांड ही नहीं कर पाएंगे, और डिमांड नहीं कर पाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि inflation होगा ही नहीं। तो हमको ये पता लगाना है ये पैसा कहां से आता है, जहां से हम उसके ऊपर रोक लगा दे, जहां से हम उसको कंट्रोल कर ले। ये पैसा कहां से आता है? पैसा आता है स्टूडेंट्स बैंक से, बैंक लोन से। वैसे बहुत सारी जगह से आता है, आप लोगों को पर्टिकुलर जॉब मिल जाए, बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को नौकरियां मिल रही है तो आप लोगों के पास बहुत पैसा हो रहा है, आप लोगों की सैलरी बढ़ रही है, आपको पैसा मिलेगा। गवर्नमेंट ने टैक्स लेने कम कर दिए तो आपको पैसा मिलेगा। अभी समझेंगे, अभी मैं बस आपको एक पॉइंट ऑफ व्यू से समझा रही हूँ, बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से समझा रही हूँ। अब ये लोन कैसे पैसा बढ़ाता है इसको समझो। बैंक बी वन है और बैंक बी टू है। बैंक बी वन ने कहा हम five percent rate of interest पे आपको लोन देंगे, और बैंक बी टू ने कहा हम ग्यारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको लोन देंगे। आप कौन से बैंक में जाएंगे? आप कहेंगे मैम वेरी ऑब्वियस है, हम लोग तो बैंक बी वन में जाएंगे। कहां जाएंगे हम? हम बैंक बी वन में जाएंगे क्योंकि यहां पे मुझे इसके कंपैरिजन में सस्ता लोन मिल रहा है। ठीक है जी। अब आपकी मदर ने आपसे कहा कि बेटा बैंक जाओ और ना दस लाख का लोन ले लेना, दस लाख का लोन ले लेना। आपने कहा नहीं मम्मा, पांच परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट देना, मुझे बहुत महंगा पड़ेगा, दस लाख अपने से वापस नहीं उतरेगा, हम दस लाख नहीं लेंगे, हम तो तीन लाख ही लाएंगे।
क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे वापस करना है, प्रिंसिपल अमाउंट मुझे वापस करना है, मैं दस लाख वापस नहीं कर सकता, हम तो तीन लाख ही लेंगे। अब जैसे ही आप बैंक में पहुंचे, बैंक वालों ने आपको खुशखबरी दे दी। क्या खुशखबरी दे दी? कि दिवाली ऑफर चल रहा है और जो लोन के प्राइस है ना वो हम लोगों ने ना टू परसेंट कर दिए हैं फॉर टू डेज। जो भी कस्टमर, मैं हाइपोथेटिकल सिचुएशन समझाने की कोशिश कर रही हूं, ऐसा होता नहीं है, जो भी कस्टमर इन दो दिनों में आएगा हम उसको दो परसेंट ब्याज की दर से, दो परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट से हम उसको लोन दे देंगे। अब आप खुशी की मारे पागल हो रहे हो। आपने अपने घर पे अपनी मम्मी को फोन किया कि मम्मी आप कह रही थी ना कि दस लाख लोन ले लो, मैं दस लाख ही ला रहा हूं। मम्मी कह रही है क्यों, अब क्या हो गया, अभी तो तू मना कर रहा था। मम्मी अब ना मुझे और ज्यादा सस्ता लोन मिल रहा है, जो पहले five percent rate of interest वाले बैंक थे ना, उन्होंने दो परसेंट कर दिया है। तो अब आप जो कह रहे थे ना कि टेन लाख लोन लिया, मैं टेन लाख ले आऊंगा। यानी इससे आपने क्या कंक्लूजन निकाला कि लोन आपको जितना सस्ता मिल रहा है, लोन जितना चीप मिल रहा है, जितने कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल रहा है, जितने कम लैंडिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल रहा है, उतना ही ज्यादा आप पैसा लेके आओगे, उतना ही ज्यादा आप लोग लोन ले आओगे, उतना ही ज्यादा आपकी पॉकेट में पैसा होगा, उतनी ही ज्यादा आप लोग डिमांड कर रहे हैं और उतनी ही ज्यादा आप लोग प्राइस को इंक्रीज कर रहे हैं। मतलब अब तुमको मैंने बनाया था आर बी आई गवर्नर, मैंने तुम्हें यह समझा दिया कि बच्चे पैसा जो है ना वो लोन से मिलता है। अब आपने देखा मैं तो आर बी आई हूं, मेरी तो पूरे बैंकों में चलेंगी, मैं तो जो कह दूंगा बैंक को मानना पड़ेगा। तो आपने बैंक्स को ऑर्डर दे दिया कि भैया ये स्कीम स्कूम हटाओ तुम यहां से, है ना, कोई स्कीम नहीं चलेगी, ऐसा करो twenty percent rate of interest करो ब्याज जल्दी से, लोन जो है वो बीस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिलेगा। अब जैसे ही आपको पता लगा बीस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट के हम तो लोन ले ही नहीं रहे, बहुत तेज रेट पे दे रहे हो आप, तो हमको लोन लेना ही नहीं है, लोन नहीं है तो आपकी जेब में पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो आप लोग डिमांड नहीं करोगे, डिमांड नहीं करोगे तो जो प्राइस बढ़े थे वो अपने आप नीचे आ जाएंगे। मेरी बात समझे? यानी क्या हो रहा है, आर बी आई किस तरीके से कंट्रोल कर देता है, आर बी आई बैंक्स को ऑर्डर कर देता है कि आप जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन दे रहे हो उसको बढ़ा दो ताकि दुनिया लोन लेने ना आए, लोन लेने नहीं आएगी तो inflation कंट्रोल हो जाएगा। सारा खेल मनी सप्लाई का होता है और ये मनी सप्लाई को कंट्रोल करना आर बी आई के ही हाथ में होता है। तो inflation होता कैसे है वो हमने समझा, inflation कैसे होता है वो हमने समझा। Inflation को कंट्रोल करने के लिए आर बी आई क्या करता है, R B I rate of interest को इंक्रीज कर देता है। R B I rate of interest को इंक्रीज कर देता है। कौन से rate of interest? Lending rate of interest. जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन दे रहा था आर बी आई, अब उसको महंगा कर दिया आर बी आई ने कि अब दो पे नहीं मिलेगा, बीस पे मिलेगा, लेना हो तो ले, नहीं तो भाग जाओ यहां से।
मींस आरबीआई ने रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले से कॉस्टली कर दिए, पैसा मिलना मुश्किल हो गया है, पैसा जो है बहुत अच्छा लग रहा है सबको, है ना, क्योंकि वो मुश्किल हो रहा है, वो डियर लग रहा है सबको। कोई भी चीज जो मुश्किलों से मिलती है, कोई बच्चा सीजीएल के अंदर फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर गया, उसको शायद उस नौकरी की उतनी वैल्यू ना हो। अगर कोई बच्चा छह साल लगातार तैयारी करके बार बार फेल होके वो उस जॉब को ले रहा है, उससे पूछो कि असली तैयारी क्या होती है, उससे पूछो कि असली खुशी क्या होती है किसी भी चीज को क्लियर करने की। मतलब कोई चीज जो मुश्किलों से मिलती है ना, बहुत मुश्किलों से, बहुत मिद्दत करके, बहुत मन्नत करके, बहुत मुद्दतों से आपको मिली है, बहुत मुश्किलों से आपको मिली है, आपको वो ज्यादा प्यारी लगेगी, वो चीज, वो चीज डियर लगेगी आपको। यहां पे भी अब क्या हो रहा है, पैसा बहुत मुश्किल कर दिया आरबीआई ने, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिया है आरबीआई ने, बहुत मुश्किल कर दिया है पैसा मिलना। अब आपको अगर थोड़ा सा भी पैसा मिल गया, हाय पैसा, हाय मुझे पैसा मिल गया, यानी आपको वो डियर लग रहा है। इसी को ही क्या कहते हैं, डियर मनी पॉलिसी। क्या कहते हैं इसको? डियर मनी पॉलिसी, डियर मुद्रा नीति। हिंदी वाले स्टूडेंट कहेंगे डियर मुद्रा नीति, इंग्लिश वाले कहेंगे डियर मनी पॉलिसी। जैसे ही न्यूज़पेपर में सुना आपने कि आरबीआई ने डियर मनी पॉलिसी को अपनाया, R B I is following dear money policy, it means R B I inflation को कंट्रोल करने के कदम उठा रहा है। It means R B I ने लोन्स जो है पहले से महंगे कर दिए। It means R B I ने लेंडिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले से ज्यादा कर दिए। ये होता है डियर मनी पॉलिसी। कहने की सिंपल सी बात यह है कि अगर आपको inflation कंट्रोल करना है तो आप लोग डियर डियर मनी पॉलिसी को अपनाएंगे, आरबीआई डियर मनी पॉलिसी को फॉलो करेगा। ठीक है, थोड़ा सा स्लाइड में देख लेते हैं हमने क्या लिखा है, यही सब बातें लिखी है। क्यों होता है inflation? Due to increase in demand than supply. ठीक है, अब देखो रीजन क्या था inflation का, अभी हमने समझी है सारी बातें। रीजन क्या है inflation का, अभी अभी हम लोगों ने जानी है ये सारी बातें, क्लियर करते हैं। Inflation क्यों हुआ? Inflation क्यों हुआ? क्योंकि डिमांड बढ़ रही है। डिमांड क्यों बढ़ी? क्योंकि पैसा बढ़ रहा है। पैसा क्यों बढ़ा? क्योंकि चीप लोन्स बढ़ रहा है। तो हम अब इस प्रॉब्लम को ही मिटा रहे हैं। हमने क्या किया, हम लोगों ने डियर मनी पॉलिसी को फॉलो कर दिया। डियर मनी पॉलिसी में क्या होता है, आरबीआई ने कहा कि भैया रेट ऑफ इंटरेस्ट को बढ़ा दो, रेट ऑफ इंटरेस्ट को बढ़ा दो, मींस जो लेंडिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको इंक्रीज कर दो, चीप मत करो, लेंडिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट को कॉस्टली कर दो, महंगा कर दो। बताइए बात समझ आ रही है आप लोगों को? आसान है, कुछ भी नहीं है, पूरी मॉनेटरी पॉलिसी इसी एक लाइन पे चली जाती है। आप खुद बताएंगे कि रेपो कम करे ज्यादा करे, सी आर आर कम करे ज्यादा करे, बस बने रहिए साथ में।
यूट्यूब पे रेगुलर वीडियोज आप लोगों को मिलती रहेंगी, लेकिन यूट्यूब का और ऐप का एक फर्क है। यहाँ पे भी ज्ञान मिलेगा आपको, यूट्यूब पे ऐसा नहीं है कि ज्ञान नहीं मिलेगा, ज्ञान यहाँ भी मिलेगा, लेकिन ऐप पे क्या होगा ना, एक रेगुलरिटी से काम चलता है, टाइमली मैनर में। We are liable for you, हम आप लोगों के प्रति उत्तरदायी हो जाते हैं, हमारी लायबिलिटी हो जाती है कि टाइमली मैनर में आप लोगों की क्लासेस हमको करवानी है। तो वहां पे थोड़ा जल्दी जल्दी हम लोग काम करवाते हैं, मतलब जो नंबर ऑफ वीडियोस हैं वो बहुत ज्यादा रेगुलरिटी से और कंसिस्टेंसी से आती है। यूट्यूब पे भी आप लोगों को कंसिस्टेंसी मिलेगी, लेकिन थोड़ा सा स्लो पेस पे मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम सारी चीजों को क्लियर करते चलेंगे। Inflation का इफेक्ट क्या होता है, inflation का इफेक्ट क्या होता है, जो पॉइंट समझ चुके हैं उसको साइड में कर देंगे और जो नहीं समझे हैं उनको समझेंगे। Rise in prices of goods and services, we have understood कि गुड्स और सर्विसेज के अगर प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं उसी को ही inflation कहा जा रहा है। Inflation को कंट्रोल करने के लिए, inflation से कॉम्बैट, कॉम्बैट होता है लड़ाई, टू फाइट फ्रॉम, कॉम्बैट का मतलब होता है to fight from, to fight from inflation और to combat inflation R B I will follow dear money policy. What is dear money policy? Dear money policy means increase in lending rate of interest by R B I. R B I lending rates of interest को इंक्रीज कर देता है, it means पैसे को डियर कर दिया, पैसे को प्यारा कर दिया, है ना। कोई भी चीज जो कम होती है ना, जो थोड़ी होती है, वो आपको अच्छी लगेगी। कोई भी दोस्त जो कभी कभी आपसे मिलने आ रहा है आपके लिए स्पेशल बन जाता है, और कोई दोस्त दिन रात आपके पास ही पड़ा रहता है कि क्या ही यार, इसकी तो क्या ही वैल्यू है, आप उसकी वैल्यू नहीं करते हो। कोई मुद्दतों में मिलने आ रहा है आपसे, आप भी एक फ्री डे रखते हो उसके लिए कि हाँ कभी कभी आता है ये, तो इसको तो समय देना पड़ेगा, पता नहीं नेक्स्ट कब आएगा, ये तो ये तो आर्मी में है, न जाने कब इसको वापस छुट्टी मिलेगी, कब मिलने आएगा। मतलब कम है उसके मिलने की अवेलेबिलिटी, तो आप लोगों को उसकी वैल्यू भी ज्यादा लगेगी, है ना। इसीलिए कहते हैं हमेशा हर वक्त किसी के लिए अवेलेबल मत रहो अगर आपको अपनी वैल्यू बढ़ानी है तो। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, पैसे को डियर कर रहे हैं, मनी को डियर कर रहे हैं। कैसे? उसको महंगा करके, उसको महंगा करके उसको मुश्किल बना रहे हैं प्राप्त करना, उसको लेना मुश्किल बना रहे हैं, डिफिकल्ट बना रहे हैं, तभी वो हमको डियर लगने लगा, क्योंकि मुश्किलों से मिल रहा है पैसा, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों को समझना है, यहाँ पे आपको दिखाई भी दे रहा होगा कुछ, ये क्या है, वैल्यू ऑफ मनी जो है वो कम हो रही है जैसे ही प्राइस इंक्रीज हो रही है। ये बात यहाँ पे लिखी हुई है। In inflation value of money, value of currency will fall down. कैसे? और फिफ्थ पॉइंट भी देखो, purchasing power will also fall down. अब इन दोनों पॉइंट्स को हमें समझना है कि inflation के दौरान कैसे वैल्यू ऑफ मनी कम हो जाती है या परचेजिंग पावर कैसे कम हो जाता है। हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे।
आज आप लोगों का मान लीजिए वन रुपी कॉइन गुम हो जाए, आप लोगों का वन रुपी कॉइन जो है वो गुम हो जाए, मिसप्लेस हो जाए, तो क्या होगा? परेशान होगे क्या? कितनी देर परेशान होगे? एट मैक्स टू मिनट्स, बस। एक बार ऐसे देखा, एक बार ऐसे देखा, नहीं मिल रहा, ठीक है यार कोई बात नहीं, चला गया होगा इधर उधर, मिल जाएगा, कोई बात नहीं। अब आप लोगों का ना दो हजार का नोट गुम हो गया, दो हजार रुपए का नोट गुम हो गया। अब तुमको ना दो दिन तक नींद नहीं आएगी। सारे पिल्लो देख लिए तुमने, सारे गद्दे झाड़ झाड़ के देख लिए तुमने, यार यहां भी नहीं मिला, यहां भी नहीं मिला, यहां भी नहीं मिला, कहां गया? नींद नहीं आ रही। खाना खाते हुए दो हजार के बारे में सोच रहे हो, है ना, नहाते हुए दो हजार के बारे में सोच रहे हो, कहाँ गया, मैंने कहाँ रखा था, फिर मैं वहां गया था, फिर मैं वहां गया था। हम सब कुछ रिकॉल कर लेते हैं। क्यों? दोनों ही मनी है, दोनों ही पैसा है, इसके लिए इतना कम इंपॉर्टेंस क्यों, इसके लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस क्यों? क्योंकि इसमें आज के दिन ज्यादा सामान नहीं आ रहा, सामान ज्यादा नहीं आता। एक रुपए में क्या ही आता है, कुछ भी नहीं आता। लेकिन दो हजार रुपए में हमें अच्छी गुड्स एंड सर्विसेज मिल जाती है, सामान ज्यादा मिल जाता है। मीन्स दो हजार रुपए की अपनी लाइफ में वैल्यू ज्यादा है क्योंकि उससे सामान ज्यादा आ रहा है। लेकिन एक वक्त आएगा जब ये दो हजार का नोट भी आपको बहुत तुच्छ सा लगने लग जाएगा, बहुत छोटा, ये क्या दो हजार की बात है, कुछ भी नहीं आता इसमें तो। आज के दिन दस रुपए की वैल्यू है क्या? और हम जब स्कूल टाइम में थे, मतलब मैं जब स्कूल टाइम में थी, दस रुपए ना हमको बहुत बड़ी चीज लगती थी। कभी अपनी मम्मी दादी नानी के पास बैठ के पूछना कि एक रुपए की क्या वैल्यू होती थी, इतना सारा सामान आ जाता था एक रुपए में। और आज एक रुपए में देख लो आप क्या हाल हो रखा है एक रुपये का। तो इसको एक और एग्जाम्पल से हम समझते हैं। जैसे जैसे महंगाई बढ़ रही है, नोट की वैल्यू गिरती जा रही है। कैसे? मेरे पास ना हंड्रेड रुपी का नोट था, मेरे पास हंड्रेड रुपी का नोट था, मेरी मदर ने मुझे ये दिया, और उस समय सेब के दाम, एप्पल के दाम टू रुपीज पर केजी था, टू रुपीज पर केजी एप्पल के प्राइस थे। मेरी मम्मी ने मुझे सौ रुपए का नोट दिया, एप्पल के प्राइस दो रुपए पर केजी था। कितने एप्पल मैं खरीद सकती हूँ? मैक्सिमम फिफ्टी केजी में खरीद सकती हूँ। जैसे ही मम्मी ने मुझे सौ रुपए दिए, मैंने क्या कहा, अरे मम्मा इतना बड़ा नोट क्यों दे रहे हो, इसमें तो पचास किलो सेब आ जाएंगे, पचास किलो सेब आ जाएंगे इसमें तो, बड़ा भारी नोट है, बड़ा महंगे वाला नोट है ये तो। अब यही सौ का नोट मुझे दो हज़ार तेईस में दिया। सेब के प्राइस जो है, एप्पल के प्राइस जो है वो है टू हंड्रेड रुपीज पर केजी।
अब मेरी मम्मी ने यही सौ का नोट मुझे दिया। अब मैं इसमें कितने एप्पल ला सकती हूँ? Only half KG. कितने एप्पल ला सकते हैं? Only half KG. अब मैं अपनी मदर को क्या कहूंगी, अरे मम्मी बस सौ रुपए ही दोगी क्या? सौ रुपए में तो आधा किलो सेब भी नहीं आते, क्या करूं मैं इस सौ रुपए का, कुछ आता ही नहीं है सामान। यानी जैसे ही महंगाई बढ़ी, आपके उसी सौ के नोट की वैल्यू आपकी नजरों में चेंज हो रही है, क्योंकि अब उसमें कम सामान आ रहा है महंगाई की वजह से, inflation की वजह से अब उसमें कम आप गुड्स और सर्विसेज परचेज कर पा रहे हो। It means आपको सौ रुपए की वैल्यू नहीं दिख रही है। जैसे ही inflation हुआ, वैल्यू ऑफ मनी कम हो गई। क्यों कम हो गई? Because आपकी खरीदारी की क्षमता, आपकी परचेजिंग पावर वो कम हो रही है। अब आप number of goods and services उतने ही अमाउंट में कम ला पा रहे हो। अब आप मॉल में गए तो आपकी ट्रॉली भरेगी नहीं दो हजार रुपए में। क्यों? क्योंकि महंगाई ज्यादा है। एक वक्त था दो हजार रुपए में लड़कियों की शादी हो रही है। समझ रहे हो बात को? यानी जैसे जैसे inflation बढ़ेगा, वैल्यू ऑफ मनी डिक्रीज होगा, because अब पहले से कम सामान ला पाओगे। पहले पचास केजी एप्पल आ जाता था, अब हाफ केजी आ रहा, परचेजिंग पावर कम हो रही है, खरीदारी की क्षमता कम हो रही है। तो इसको कहते हैं कि due to inflation, due to inflation क्या हो जाएगा, inflation की वजह से हम लोगों की value of currency will fall down और purchasing power will also fall down. तो ये इफेक्ट्स थे inflation के, ठीक है। अब एक और चीज हमें समझनी है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो inflation है उसकी वजह से किसको फायदा होता है, किसको फायदा होता है, किसको प्रॉफिट होता है, किसको बेनिफिट होता है। एक है राम और एक है मान लो रमन। राम और रमन है, ठीक है। राम ने रमन को दो हज़ार पंद्रह में, बिल्कुल सिचुएशन ध्यान से समझना, दो हज़ार पंद्रह में पाँच सौ रुपीस जो है वो लोन में दिए। दो हज़ार पंद्रह में inflation जो था, ऐसे मान के चलते हैं हम कि पच्चीस रुपए पर केजी एप्पल आ रहे हैं, एप्पल पच्चीस रुपए पर केजी आ रहे हैं, पच्चीस रुपीस पर केजी एप्पल आ रहे हैं। इन पांच सौ रुपए से हम कितने एप्पल्स खरीद पा रहे हैं? इन पांच सौ रुपए से हम बीस केजी एप्पल खरीद पा रहे हैं, बीस केजी एप्पल हम खरीद पा रहे हैं, ठीक है। और राम ने रमन को यह कहा कि दो हज़ार बाईस में तुम मुझे पांच सौ दस रुपए दे देना, तुम मुझे पांच सौ दस रुपए दे देना, दस परसेंट इन टोटल मैं आप पे रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रहा हूं, मुझे पांच सौ दस रुपए दो हज़ार तेईस में लौटा देना। अब मैं राम के पास बैठी थी, रमन पांच सौ दस रुपए उसको देने आया। मैंने कहा अरे राम तू तो बड़ा फायदे में रह गया, पांच सौ दस रुपए मिल गए तुझे तो, दस रुपए फ्री के कमा लिए तूने तो बैठे बैठे, पांच सौ रुपए के पांच सौ दस तूने फ्री में कमा लिए।
राम खुश नहीं है। मैंने कहा क्या हुआ, कमाई हो रही है, खुश क्यों नहीं हो? उसने कहा तुझे पता है एप्पल के price five hundred rupees per K G है, एप्पल के price five hundred rupees per K G है, इन पांच सौ दस रुपए में कुछ नहीं आ रहा। जब मैंने उसको पैसा दिया था उस समय इस नोट की वैल्यू बहुत ज्यादा थी, यानी रमन को जो अमाउंट मिला था दो हज़ार पंद्रह में वो बहुत बड़े हाई लेवल का नोट मिला था, क्योंकि सामान ज्यादा आता था उस समय। लेकिन अब जब उसने आपको वापस किया है तो बहुत ही छोटा सा नोट वापस किया, बहुत ही छोटे से रुपए वापस किए हैं। इस सामान में इतने रुपए में कुछ आ ही नहीं रहा है, तो मुझे तो नुकसान हो गया। एक अच्छा अमाउंट मैंने उसको दिया था और एक बुरा अमाउंट उससे लिया है। एक अच्छी वैल्यू वाला नोट मैंने उसको दिया था, एक बुरी वैल्यू वाला नोट मैं उससे वापस ले रहा हूं। यानी यहां पे क्या होता है, लोन देने वाले को नुकसान होता है, लोन देने वाले को फायदा नहीं होता है, नुकसान होता है। Not benefited, not benefit. Ram को कोई बेनिफिट नहीं होगा जबकि रमन को बेनिफिट हो रहा है। मींस हम क्या कहेंगे कि जो लोन लेने वाला होता है, inflation के दौरान लोन लेने वाले को फायदा है, inflation में लोन लेने वाले को फायदा है। समझ गए बात? ये थे आपके inflation के इफेक्ट जो हमने समझे। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं कि deflation क्या होता है। बिल्कुल इसके ऑपोजिट deflation क्या होता है। अगर किसी चीज के प्राइस टेन रुपीज थे, कम होके वो प्राइस सेवन रुपीज हो गए, आप क्या कहोगे, deflation आ गया। ये deflation क्यों होता है? डॉक्टर पहले पांच सौ रुपए की पर्ची काटता था ओ पी डी की, अब डॉक्टर ने क्या किया, फिफ्टी रुपीज का ओ पी डी चार्ज कर दिया। आप कहोगे डॉक्टर तो बड़ा सस्ता हो गया। जो दवाई पहले आप सौ रुपए की लाते थे, आज उस दवाई के प्राइस बीस रुपए हो गए। आप कहोगे यार दवाइयां तो बड़ी सस्ती हो गई। यानी सस्ता होना ही deflation कहलाता है। हिंदी वाले एस्पिरेंट इसको क्या कहते हैं, अपस्फीति कहलाते हैं। हिंदी वाले एस्पिरेंट्स मुद्रा अपस्फीति कहते हैं और इंग्लिश में इसको deflation कहते हैं, deflation कहते हैं। यानी fall in prices of goods and service, goods और सर्विसेज के प्राइसेस में कॉन्टिन्यूअस गिरावट आनी, कॉन्टिन्यूअस डिक्रीज आना, इसको हम deflation कहते हैं। ये क्यों होता है, deflation क्यों होता है? deflation होता है क्योंकि डिमांड नहीं है। अब समझो मेरी बात को, मेरे पास फिफ्टी बुक्स हैं और उन फिफ्टी बुक्स के लिए केवल पांच ही लोग लाइन में हैं, केवल पांच ही पर्सन्स जो हैं वो उसकी डिमांड कर रहे हैं। मैं क्या कहूंगी, buy one get five free, निकाल दो बस बुक, अगले साल तो ये वैसे भी नहीं बिकनी, बस फटाफट ले जाओ, कोई बात नहीं, थोड़े सस्ती ले जाना, मुझे मेरा स्टॉक क्लियर करना है, चाहे थोड़ा सस्ता ले लेना, लेकिन ले लीजिए वापस, अब मेरी किताबें उठा लो तुम, सस्ता दे दूंगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि डिमांड कम है और आपके पास सप्लाई बहुत पड़ा है, आपको स्टॉक क्लियर करना है।
अब गर्मी की ड्रेसेस पे इस समय दिवाली के सीजन में गर्मी की ड्रेसेस पे आप देखोगे सेल लग रहा है। क्यों? क्योंकि अब विंटर वाला माल आ जाएगा सारा, है ना, वुलन क्लोथ्स पहनेगी दुनिया, जो ये कॉटन वगैरह के जो ये कपड़े थे पुराने ये अब नहीं बिकेंगे, तो दुकान वालों ने सेल लगा दी इसके ऊपर कि हमें स्टॉक क्लियर करना है क्योंकि अगले साल तक ये आउटडेटेड हो लेंगे। तो जब डिमांड बहुत कम है, सप्लाई बहुत ज्यादा है, उस केस में deflation हो जाता है। तो अब ये deflation कैसे होता है, डिमांड कम क्यों होती है? क्योंकि लोगों के पास मनी नहीं है। मनी नहीं है तो डिमांड कम होगी, मनी नहीं है तो डिमांड कम होगी। और ये मनी कम क्यों है? क्योंकि अगर बैंक में अगर हम जाते हैं तो लोन बहुत कॉस्टली है, लोन बहुत कॉस्टली है। मुझे गाड़ी लेनी थी, मुझे गाड़ी लेनी थी, मुझे गाड़ी लेनी थी स्कॉर्पियो एन। कौन सी? स्कॉर्पियो एन मुझे गाड़ी लेनी थी, ठीक है। गाड़ी है अठारह लाख की, मेरे पास इतना पैसा है नहीं, मैं इसकी डिमांड नहीं कर सकती। मैं पहुंची बैंक में गाड़ी का लोन लेने के लिए, बैंक वाले बोले बाईस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मैम लोन मिलेगा। मैं वापस आ गई कि भैया मैं नहीं कर सकती इतना महंगा लोन पे। मैंने इस गाड़ी की डिमांड नहीं की। क्यों नहीं की? क्योंकि मुझे लोन कॉस्टली मिल रहा है। लोन जितना कॉस्टली मिलेगा पैसा उतना कम होगा, पैसा जितना कम होगा डिमांड उतनी कम होगी और deflation आ जाएगा डिमांड कम होने की वजह से। ठीक है, यहां से एक और चीज को रिलेट कर लेते हैं हम खड़े खड़े, यहीं पे ही हम एक चीज और को रिलेट कर लेते हैं कि अगर डिमांड कम हो रही है तो सीधी सी बात है प्रोडक्शन भी कम होगा, प्रोडक्शन भी कम होगा, क्योंकि डिमांड ही नहीं है तो बनाएं किसके लिए सामान, मैन्युफैक्चरिंग किस लिए करनी है, प्रोडक्शन कम होगा। प्रोडक्शन कम होगा तो हमको लेबर की जरूरत नहीं होगी, सभी लेबर को घर भगा देंगे हम, छुट्टी कर देंगे, लेबर की जरूरत नहीं होगी, लोग बेरोजगार हो जाएंगे। यानी deflation की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ता है, अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ता है deflation की वजह से, क्योंकि हम लोगों को मैन्युफैक्चरिंग करनी ही नहीं है नए प्रोडक्ट्स की, हमको बनाना ही नहीं है नया प्रोडक्शन, तो इस वजह से अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ता है deflation की वजह से। Deflation अच्छी बात नहीं है, बुरी भी नहीं है, अच्छी भी नहीं है। ऐसे inflation अच्छा भी नहीं है, बुरा भी नहीं है। एक फिक्स रेंज के अंदर एक बैलेंस बना के indian economy को चलना पड़ता है, या किसी भी economy को एक बैलेंस बना के चलना पड़ता है। बहुत ज्यादा inflation भी खतरनाक है, बहुत कम inflation भी खतरनाक है, बहुत ज्यादा deflation भी खतरनाक है, बहुत कम deflation भी खतरनाक है। तो एक बैलेंस बना के चलना पड़ता है, क्योंकि deflation अगर प्राइस बहुत कम हो जाए चीजों के तो आप लोगों के यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट आ जाएगा, बेरोजगारी बढ़ जाएगी। ठीक है, तो ये हम लोगों ने अभी तक deflation के बारे में देखा। क्यों होता है deflation, due to decrease in demand. ठीक है, रीजन क्या है मैंने आपको पहले ही बता दिया। deflation इस वजह से हो रहा है क्योंकि डिमांड कम है, सप्लाई ज्यादा है। डिमांड कम है, सप्लाई ज्यादा है। लेस मनी है लोगों के पास, लेस लोन है मार्केट में, कॉस्टली लोन मिल रहा है मार्केट में, तो deflation आ जाएगा। ठीक है, लोन कॉस्टली है तो हम लोन लेने ही नहीं जा रहे और डिमांड नहीं कर रहे तो deflation आ गया। इसके बाद इफेक्ट ऑफ deflation देख लेते हैं क्या होगा। बिल्कुल उसके ऑपोजिट है, गुड्स और सर्विसेज के प्राइसेस में गिरावट आना deflation कहलाता है। इससे लड़ने के लिए अब अपनी उसी स्लाइड पे चलते हैं। अब यहां लोन कॉस्टली है, इस वजह से deflation आया है। आर बी आई ने देखा ये बेरोजगारी इतनी क्यों बढ़ रही है। आर बी आई ने मोस्पी से बात की, Ministry of Statistics and Programme Implementation से बात की, जो अनएम्प्लॉयमेंट का डाटा देता है, कि क्या वजह है सर ये अनएम्प्लॉयमेंट इतना क्यों बढ़ता जा रहा है। उन्होंने बताया कि फैक्ट्रीज में मैन्युफैक्चरिंग रुक गई है, फैक्ट्रीज में प्रोडक्शन नहीं हो रहा है। आर बी आई ने फैक्ट्रीज को के अंदर फोन की, क्या बात है प्रोडक्शन क्यों नहीं कर रहे? उन्होंने कहा सर डिमांड ही नहीं है। बैंक से बैंक से बात की, क्या बात तुम लोन नहीं दे रहे क्या? सर पैसा नहीं है हमारे पास। फिर आर बी आई अपना पैसा बैंक्स तक पहुंचाता है, बैंक्स आगे आगे कस्टमर को पैसा पहुंचाता है। आर बी आई क्या कहेगा कि ये इतने कॉस्टली लोन मत दो, लोन को चीप कर दो, लोन को चीप कर दो। जो तुम बाईस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दे रहे थे ना, दो परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दो। सब लोग आपसे लोन लेने आएंगे, पैसा होगा, डिमांड होगी, अपने आप प्रोडक्शन होगा। तो जब आसानी से पैसा मिलने लग जाता है, आप बैंकों में जाओ, इजी ई एम आईज पे, इजी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको लोन मिल रहा है, यानी लोन सस्ता हो गया, इसको ही कहते हैं cheap money policy. Cheap money policy शब्द आते ही दिमाग में यह आ जाएगा कि R B I is combating with deflation, R B I deflation से लड़ाई कर रहा है, यानी economy में deflation आया हुआ है, आर बी आई को उससे लड़ने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करने पड़े हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट सस्ते करने पड़े हैं, लोन सस्ते करने पड़े हैं। ठीक है, तो चीप मनी पॉलिसी क्या होता है वो भी आपने समझा। Cheap money policy means decrease in lending rate of interest by R B I. ठीक है, वैल्यू ऑफ करेंसी जो है वो बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी? अब सौ के नोट में ही आपको बहुत सामान मिलने लग जाएगा क्योंकि सामान बहुत सस्ता हो गया है। ठीक है, परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी और लोन देने वाले को फायदा होगा, लोन देने वाले को फायदा होगा। क्लियर हो गई बात? बिल्कुल उसके ऑपोजिट है जैसे हमने inflation में समझा था। अब हम देखते हैं कि कुछ गवर्नमेंट भी करता है क्या inflation को कंट्रोल करने के लिए। दो तरीके की पॉलिसी होती है, एक को कहते हैं फिस्कल पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी वित्तीय नीति, और एक होता है मॉनेटरी पॉलिसी, मौद्रिक नीति।
मॉनेटरी पॉलिसी में क्या होता है, सारा काम आर बी आई हैंडल करता है, यानी कि मनी सप्लाई को कम ज्यादा करना आर बी आई हैंडल करता है। और यहां पे सारा काम गवर्नमेंट को करना पड़ता है कि भारत सरकार किस तरीके से मनी सप्लाई के अंदर अपना रोल प्ले करता है। अब एक बात को समझना, अगर गवर्नमेंट टैक्स रेट कम कर दे, डायरेक्ट टैक्स कम कर दे, तो महंगाई बढ़ जाएगी, तो डिमांड बढ़ जाएगी। कैसे समझो, मेरी अर्निंग सौ रुपए थी, मेरी इनकम हंड्रेड रुपीज थी। गवर्नमेंट ने क्या कहा, गवर्नमेंट ने कहा कि सिक्सटी रुपीज आप हमें टैक्स का दे दो, हमें टैक्स का दे दो सिक्सटी रुपीज। मेरी पॉकेट में कितना बचा, फोर्टी रुपीज बचा, और इस फोर्टी रुपीज से मैं डिमांड कर रही हूं, यानी बहुत कम डिमांड कर पा रही हूं क्योंकि टैक्स रेट हाई है। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने कहा गवर्नमेंट ने कहा कि भाई देखो, तुम्हें ना तुम्हारी इनकम हंड्रेड रुपीज है और ऐसा करो तुम हमको सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी रुपीज टैक्स का दे दो, ट्वेंटी रुपीज टैक्स का दे दो, मेरे जेब में बच गया, मेरी पॉकेट में बच गया एटी रुपीज की मैं डिमांड कर रही हूं। जैसे ही टैक्स रेट में कम किया, मैं डिमांड ज्यादा कर रही हूं, inflation ज्यादा हो जाएगा, inflation ज्यादा हो जाएगा। यहां पे आर बी आई ने कुछ नहीं किया, किसने किया, गवर्नमेंट ने किया, टैक्स रेट्स में कट कर दिया। जैसे ही टैक्स रेट में कम कट कर दिया, economy में डिमांड बढ़ जाएगी। यानी ये होता है फिस्कल पॉलिसी को यूज करके inflation को कम या ज्यादा करना। ऐसे ही एक और स्टेप होता है फिस्कल पॉलिसी के अंदर ही, क्या स्टेप होता है, सब्सिडीज को कम ज्यादा करना। सब्सिडीज को कम ज्यादा करना समझते हैं। अब गवर्नमेंट ने क्या कहा कि सिलेंडर है, जो एल पी जी सिलेंडर है वो है इलेवन हंड्रेड का, वो है इलेवन हंड्रेड का, और उसके ऊपर तीन सौ रुपए हम आपको सब्सिडी दे रहे हैं, तीन सौ रुपए हम आपको सब्सिडी दे रहे हैं, यानी तीन सौ रुपए गवर्नमेंट ने पे कर दिए। आपकी पॉकेट से कितने लगे, आठ सौ रुपए आपकी पॉकेट से लगे। आपकी पॉकेट से कितने लगे, आठ सौ रुपए लगे। सेव कितने कर लिए, ये तीन सौ रुपए आपकी जेब में बच गए, नहीं तो आपको ग्यारह सौ देने पड़ते, अब तीन सौ सरकार ने दे दिए, आठ सौ रुपए आपकी पॉकेट से लगे हैं। इन तीन सौ रुपए की आप कुछ और ही डिमांड कर रहे हो। अब गवर्नमेंट ने देखा कि मुझे मार्केट में डिमांड बढ़ानी है। गवर्नमेंट ने क्या कहा कि अब ग्यारह सौ रुपए पे मैं आप लोगों को छह सौ रुपए की सब्सिडी देता हूं, मैं आपको छह सौ रुपए की सब्सिडी देता हूं, यानी अब आपकी पॉकेट से केवल फाइव हंड्रेड रुपीज ही लगे और इन छह सौ रुपए की डिमांड करने लगे आप। आपने छह सौ रुपए में कुछ और डिमांड कर दी, because आपकी पॉकेट में अब छह सौ रुपए सेव हो गए हैं जो गवर्नमेंट ने आपके नाम के पे कर दिए। यानी जैसे ही गवर्नमेंट अपना स्पेंडिंग बढ़ाता है, गवर्नमेंट अपनी सब्सिडीज बढ़ाती है, गवर्नमेंट अपनी खर्चा बढ़ाती है हमारे ऊपर, तो डिमांड जो है वो बढ़ती है, inflation बढ़ता है। तो यहाँ पे भी आरबीआई ने कुछ नहीं किया, गवर्नमेंट ने किया। तो ये हमने देखा किस तरीके से गवर्नमेंट फिस्कल पॉलिसी का यूज करके महंगाई को कम या ज्यादा कर सकता है। यानी कहने का भाव ये है कि मॉनेटरी पॉलिसी से भी महंगाई कम ज्यादा होती है और फिस्कल पॉलिसी से भी कम ज्यादा होती है। क्वेश्चन देख लेते हैं, एम सी क्यू प्रैक्टिस, खुद दिमाग में मन में सोच के बैठो आंसर, मैं अभी एक्सप्लेन करती हूँ। High inflation level in the economy leads to dash in the supply of money. High inflation level in the economy leads to dash in the supply of money. Inflation ज्यादा है तो मनी का सप्लाई क्या होगा, ज्यादा हो रहा होगा, कम हो रहा होगा, कोई चेंज नहीं हो रहा होगा, या none of the above. Answer क्या है, मनी सप्लाई ज्यादा है तभी तो inflation हाई है। Answer will be A. ठीक है, next question is which of the following concept is the opposite of inflation. Inflation का ऑपोजिट क्या होता है? Inflation का ऑपोजिट होता है deflation, इजी। ठीक है, inflation का opposite is deflation. A government resorts to dash to reduce inflation. Government क्या करता है? यहां लिखा नहीं हुआ कि आरबीआई क्या करता है, यहां लिखा हुआ गवर्नमेंट क्या करता है inflation को कम करने के लिए, यानी डिमांड को कम करने के लिए, मींस आपकी पॉकेट में मनी को कम करने के लिए गवर्नमेंट क्या करेगा? गवर्नमेंट अपनी गवर्नमेंट स्पेंडिंग में कट कर देगा, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को बढ़ा देगा, रेपो रेट रिड्यूस कर देगा, none of the above. Repo rate तो गवर्नमेंट कुछ बोल ही नहीं सकता, ये तो आरबीआई के हाथ में होता है। अब दिमाग लगाओ और ये सोचो कि गवर्नमेंट अगर अपनी स्पेंडिंग कम कर रहा है मतलब हमको अपना स्पेंड बढ़ाना पड़ेगा। गवर्नमेंट अब हमको सब्सिडी नहीं दे रहा है मतलब हमको पूरे रेट में सिलेंडर लेना पड़ेगा, यानी हमारी डिमांड कम हो गई, हमारी पॉकेट में पैसा कम बचा डिमांड करने के लिए, बाकी चीजों की डिमांड करने के लिए, यानी inflation अपने आप रिड्यूस हो गया। It means answer will be A, government अपनी स्पेंडिंग में कट कर देगा अगर उसको inflation को रिड्यूस करना है, क्योंकि अगर गवर्नमेंट खर्चा नहीं कर रही तो हमको करना पड़ेगा और हमारी पॉकेट में कम पैसा बचेगा टू डिमांड अनदर थिंग्स, कुछ और चीजों को डिमांड करने के लिए अब हमारी पॉकेट में जो सामान है, जो पैसा है, वो कम बच गया। पैसा कम बच गया तो हम लोग बाकी चीजों की डिमांड नहीं कर सकेंगे, डिमांड नहीं कर सकेंगे तो inflation कम आ जाएगा। तो जब कभी भी गवर्नमेंट अपनी स्पेंडिंग में कमी कर देती है, कट कर देती है, inflation कंट्रोल हो जाता है। तो I hope आप लोगों को टॉपिक क्लियर हुआ, आप लोगों को एम सी क्यू क्लियर हुए। इसी तरीके के कुछ और इंटरेस्टिंग सेशंस के साथ यूट्यूब पे मिलते रहेंगे। ये जो सीरीज है ये यूपीएससी वाले एस्पिरेंट्स के लिए बेस क्लियर करेगा और सीजीएल को तो पढ़ना ही ये है। जो भी मेरे कोर्स को ज्वाइन कर रहा है, जो भी हमारे parcham ऐप से जुड़ रहा है, मैं आप लोगों को इस चीज की श्योरिटी दे रही हूं कि आप लोगों को कोई और बुक पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। नोट्स एक कॉम्प्रिहेंसिव वे में आपको मिलेंगे और कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज ही वीडियोस में आप लोगों को मिलेगा। Thank you so much, take care, bye bye.